आप मफी आती कि न बोलिए उसको एक्स मुसलिम मेंबर अब पार्लिमेंट बोलिए पहले आप ये बोलिए वन्ना मैं इंट्रिव्यों चोड़ते जा रहा हूँ मैं अभी चला जाओंगा उटके नमस्कार मेरा नाम शालनी सिंग है और आज मैं face to face चनल पर आपकी मुलकात करवाने जा रही हूँ भारत की अजीम शक्सियत जिनको पूरा भारत उनकी बकवास की वज़े से जाए तो आज आज आपकी मुलकात कराती हूँ कमबक्तुदीन नियोसेंसी साहब से हाँ तो कमबक्तुदीन साहब ये बताए हाल ही में जो इतनी संसनी खेज हत्या हुई है माफिया आतिक एहमत की उसके बारे में आप क्या कहेंगे मौतरमा वो माफिया नहीं थे एक्स मेंबर आफ पारलिमेंट थे और हमें कोट पर भरोसा है हमें संविधान पर भरोसा है हमें जजज़स पर भरोसा है उनको अगर सजा कोट से मिलती नियाले से मिलती तो हमें खुशी होती हम जशन बनाते लेकिन जस तरीके से जशी राम बोलकर उनको मारा गया है हम ततकाल योगी अधितनाजजी को जो ये फिक्का फरस्ती और राडिकलाइजेशन फैल लहा है तुरंद योगी अधितनाजजी को इस पर इस्तीफा दे देना चाहिए तो कमबक्तोदीन साहब आप मानते हैं कि ये जो हत्या हुई है ये गलत थी ये उन्हें नयायाले से सजा मिलनी चाहिए थी ठीक है पर उनके बेटे असद अतिक के बेटे असद जो की भगोडा था भाग गया था उसका इंकाउंटर हुआ वो क्या सही था या गलत था देखिए वो भी गलत था अगर पुलिस का स्टोडी में मारना गलत था तो असद उस नौजवान को उस बेरोज़गार नौजवान को उस हैरान परेशान नौजवान को भी मारना इस तरीके से इंकाउंटर में गलत था रमज़ान का महीना था रमजान के महीने में असद पुलिस वालों पर गोली चला ही नहीं सकता था रमजान का महीना और उपर से असद एक मुसल्मान हम सिर्फ और सिर्फ सम्वेदान पर भरोसा करते हैं और सम्वेदान पर भरोसा करने की वज़े से हम पुलिस पर कभी भी गोली नहीं चला सकते वो भी गलत था उसको भी पकड़ कर मारा गया है पर कमबक्तुदीन साहब पूरी दुनिया ने उसको कैमरे पर गोली चलाते हुए देखा है आप अजीब गोदी मीडिया के लोग हैं उसने क्या गोली पुलिस पर चलाई थी हम समवधान को मानते हैं समवधान को मानते हुए हम कभी भी हम कभी भी पुलिस पर गोली नहीं चलाएंगे क्या आपने असद बेटे को उस नौजवान को उस CCTV में क्या पुलिस पर आपने उसे गोली चलाते हुए देखा है आप बताईए आप बदनाम कर रहे हैं उस बच्चे को क्या आपने उसे पुलिस पर गोली चलाते हुए देखा था जब हम सम्विधान पर यकीन रखते हैं तो हम कभी भी पुलिस पर गोली नहीं चलाएंग और किसी ने उसे पुलिस पर गोली चलाते हुए ने देखा लेकिन सर बम से मरते पुलिस वालों को तो पूरी दुनिया ने देखा बम असद ने मारा था बम असद ने नहीं मारा था आप मुझे ये पूछने आई थी आपने बताया था कि अतीक और अजद पर आप मेरा इंटरिव्यू करेंगी गुड़ू मुस्लिम ने क्या किया है मैं नहीं जानता पर बेटे ने बच्चे ने असद ने पुलिस पर बम नहीं मारा क्योंकि असद भी समवेदान पर यकीन करता था जैसा आपने बताया कि अतीक के मामले में आप नयाले के फैसले का सम्मान करते तो क्या असद सरिंडर कर देता तो आप उसको भी यही सलाह देते कि उसे सरिंडर कर देना चाहिए था नयाले पर हमें भरोसा नहीं है इसी नियाले नहीं एक नौजवान को बे गुना को अफजल गुरू को फांसी दी थी तो चाहे पुलिस कस्टोडी में कोई मरे चाहे जंगल में इंकाउंटर में कोई मरे और चाहे नियाले अफजल गुरू को फांसी दे अफ़ल हम शर्मिन्दा हैं उसके कातल अभी तक जिन्दा है किसी को भी नहीं मरना चाहिए हमें नियाले पर पूरा भरोसा है पर वो तब तक है जब तक नियाले में हम जाएं और नियाले हमें रिलीव दे दे और हमारी बात माल दे अगर नियाले हमारी बात नहीं मानता तो हमें नियाले पर भरोसा नहीं है अतीग के मामले में हम ये कहेंगे कि हमें नियाले पर भरोसा था सजा नियाले को देनी चाहिए थी असद के मामले में हम ये कहेंगे कि जंगल में भी इंकाउंटर नहीं होने चाहिए और अफजल गुरू के मामले में आप गोधी मीडिया से हम यही कहेंगे कि नियाले को किसी को भी फांसी नहीं देनी चाहिए। कुल मिलाकर नियाले वो करें जो हम चाहते हैं जैसा कि सम्विधान कहता है भारत से क्लर मुलक है नियाले को हमारे हिसाब से चलना पड़ेगा। तो कमबक्तुदी साब आप मुझे ये बताइए कि आप सम्विधान पर भरोसा करते हैं नयायाले पर भरोसा करते हैं पुलिस पर भरोसा करते हैं आप किस पर भरोसा करते हैं किस प्रकार से नयाय किया जाए हमारी जब चॉइस होगी हम सम्विदान पर भरोसा करेंगे जब चॉइस होगी हम कुरान पर भरोसा करेंगे जब चॉइस होगी हम नियाले पर भरोसा करेंगे और जब चॉइस होगी हम नियाले पर भरोसा नहीं करेंगे हमें सम्विदान पर यकीन है सम्वेदान सेकलर है और यह सेकलर सम्वेदान हमें इसकी इजादत देता है तो सर ये बताईए कि माफिया अतिक के साथ और उसके परिवार के साथ जो कुछ भी हुआ है वो गलत हुआ है आप माफिया अतिक न बोलिए उसको एक्स मुसलिम मेंबर ऑफ पार्लिमेंट बोलिये पहले आप ये बोलिये वन्ना मैं इंट्रिवियों चोड़के जा रहा हूं मैं भी चला जाओंगा उटके ठीक है सर आप जैसा के है तो जो ये एक्स मेंबर ऑफ पार्लिमेंट है एक्स मुसलिम एक्स मुसलिम मेंबर ओफ पार्लियमेंट के साथ जो भी हुआ वो गलत हुआ नाइंसाफी हुई उनके साथ उनके परिवार के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी हुई है लोक तंत्र का कतल हुआ है संबेधान का कतल हुआ है जिस पर हम वरोसा रखते हैं महतमा गांदी के सपनों का कतल हुआ है अम्बेदकर साप के सपनों का कतल हुआ है मौतरमा आप बात कैसी कर रही है ठीक है सर तो जो उमेश पाल के साथ इस एक्स एमपी ने किया वो भी गलत था एक्स मुस्लिम एमपी बोलिये ना एक्स मुसलिम MP जी, कोई गलत नहीं किया रोजगार नहीं है नोकरियां नहीं है असद के पास नोकरी नहीं थी चार-चार इंटरिव्यू से रिजट हुआ था हैरान था, परेशान था पेटरोल की किमतों से परेशान था शाइसता बहन गैस की किमतों से परेशान थी एक नोजवान और क्या करेगा हत्यार नहीं उठाएगा तो क्या नहीं करेगा माफिया नहीं बनेगा तो क्या करेगा उसके पास अगर रोजगार होता अगर वो कहीं सरकारी नोकरी में होता तो वो मासूम बच्चा ऐसा कभी ना करता इसमें मोडी को भी स्तीफ़ा देना चाहिए और योगी को भी स्तीफ़ा देना चाहिए कि यूआ इतना परेशान है कि वो हत्यार उठा रहा है इसमें भारत के पूरे सिस्टम की γलती है असद की गलती नहीं है वो तो नादान था नौकरी नहीं थी क्या करता है तो कुल मिलाकर एक्स MP के साथ जो हुआ है एक्स मुस्लिम MP के साथ जो हुआ है आप चाहते हैं कि प्रदान मंतरी मोदी जी और उत्रप्रदेश के मुख्य मंतरी योगी जी उस पर इस्तिफा दे जी और जैश्री राम पर रोक लगे मारते हुए जैश्री राम बोला गया है जैश्री राम पर रोक लगनी चाहिए इस देश में इस देश में जैश्री राम बोलने का दिकार अब किसी कोणी होना चाहिए एक आखरी सवाल सर अपराद करने से पहले कई बार अल्लाहु अक्बर बोला गया है सरतन से जुदा बोला गया है तो फिर वो भी गलत होगा ये सम्वेधान से चलेगा देश अब आप हमें इस देश में अल्लाहु अक्बर और सरतन से जुदा भी नहीं बोलने देंगे सेकलरिزم का कतल कर देंगे जैशी राम पर बस रोक लगनी चाहिए सेकलर मुलक है अल्ला हो अक्बर नारा ए तक्वीर अल्ला हो अक्बर कतल करने से पहले बम फेकने से पहले पत्फर चलाने से पहले सर्थन से जुदा ये सब की इजाज़त हमें ये ही संबेदान देता है लेकिन ये हिंदुत की ताखते जो है ये हम अकलियत को तोचर कर रही है पुरी दुनिया जानती है जैशी राम पर इस देश में रोग लगनी चाहिए और अल्ला होगबर सेक्लिरिजम को जिन्दा रखने के लिए हम मुसल्मानों को इसकी इजाज़त मिलनी चाहिए तो सर आप से मिलकर बहुत अच्छा लगा आज और उमीद करती हूँ कि आप इस तरह की बकवास बदस्तूर जारी रखेंगे जी शुक्रीए